कि एक सी एले से सॉइटीज के के सीबेशी स्कूल चिकोडी तुमस्ते बच्चों कैसे हो आप सब आप सब आप सब फिट आइंड फाइंड होंगे है ना बच्चों तो आज के इस हिंदी की ऑनलाइन क्लास में आप सभी का फिस एक बार स्वागत हैं तो आईए बच्चों आज के इस हिंदी क्लास में हम क्या सीख रहे हैं तो आज के इस हिंदी क्लास में हम हिंदी गिंती क्या सीखने जा रहे हैं बच्चों हिंदी गिंती एनिके नंबर्स सीखने जा रहे हैं तो सीखने जा रहे हैं तो अल्रेड़ी हम में आपर हिंदी गिंत सीख चुके हैं है ना बच्चों कहां से कहां तक एक से लेकर दस तक की गिंती हम लिखना और पढ़ना सीख चुके हैं तो आज हम यहां पर क्या करेंगे बच्चों ग्यारा के बाद आने वाला नंबर कौन सा है बच्चों सोरी दस के बाद आने वाला नंबर कौन सा है ग्यार यहां 11 से लेकर 20 तक की गिंटी को आज हम सीखने जा रहे हैं तो आपको क्या करना है बच्चों इस गिंटी की वीडियो क्लास पर आपको ध्यान देना है और इस गिंटी को किस तरह से लिखा जाता है उसे भी आपको क्या करना है यहां पर प्रैक्टीस करना है तो आईए बच्चो आज हम यहाँ पर 11 से लेकर 12 तक की गिंती को सीख रहे हैं और सीखने जा रहे हैं तो देखिए बच्चो 11 तो आईए बच्चो गिंती 11 से लेकर 20 तक बच्चो 11 से लेकर 20 तक की गिंती तो देखिए बच्चो 11 तो 11 को हम अंग्रेजी में क्या कहते हैं क्या कहते हैं बच्चो तो 11 को हम क्या कहते हैं बच्चो 11 कहते है ओके तो देखें बच्चो यहाँ पर 11 की spelling क्या है बताए लेवन की spelling क्या है इस 11 की वेली क्या है बच्चो ए यल ए वी ए येन तो आपको क्या करना है यहाँ पर अंग्रेजी गिलती की साथ साथ आपको क्या करना है बच्चो हिंदी की गिलती भी लिखनी है ए ए ल ए वी एन 11 एनिकी क्या है बच्चो यहाँ पर इस 11 को 11 कहते हैं उके 11 को हम क्या करते हैं बच्चो ग्यारह कबर नेक्स 11 के बाद आनेवाला नंबर कोन सा है बच्चो बारह इस बारह इनिके अंग्रेजी में क्या कहते हैं बच्चों बताईए 12 तो 12 किस तरह से लिखा जाता है बताईए 12 किस तरह से लिखा जाता है हिंदी में 12 कहते हैं और अंग्रेजी में 12 कहते हैं तो इस तरह से आपको क्या करना है बच्चों हिंदी की वर्ड्स भी लिखने हैं और हिंदी की गिंती लिखनी हैं और हिंदी के वर्ड्स भी लिखने हैं बारह Next देखीए बच्चों यहांपर तेरह तेरह इनिके जिसे हम क्या कहते हैं बच्चों तेरह को हिंदी में तेरह कहते हैं और अंगरेजी में क्या कहते हैं थरटीन कहते हैं S-小心 T-H-I-R-T-E-E-N तो थरटीन को हिंदी में 13 कहा जाता है 13 ओके समझ में आ गए बच्चो 13 नेक्ष 13 के बाद आने वाला नंबर कौन सा है बताईए बच्चो 13 के बाद आने वाला नंबर कौन सा है 14 इस 13 के बाद आने वाला नंबर कौन सा है 14 14 इने के जिसे हम क्या कहते है 14 कहते है 14 इस 14 एफ ओ यू आर टी डबल ए यन इस क्या है बच्चो 14 और 14 को हिंदी में इस तरह से लिखा जाता है तो आपको यहाँ पर क्या करना है यह क्या है बच्चो 14 इस तरह से 14 लिखा जाता है और उसकी स्पेलिंग क्या है बच्चो हिंदी में इस तरह से लिखा जाता है तो ये क्या है बच्चो 14 14 S नेक्स्ट देखिए याँ पर 14 के बाद क्याता है बच्चो 15 14 के बाद क्याता है 15 15 यह निके जिसे हम हिंदी में अंग्रेजी में क्या कहते है 15 15 को अंग्रेजी में क्या कहा जाता है बच्चो 15 15 ये 5 ती डबल ई येन क्या है बच्चों 15 तो इस तरह से आपको क्या करना है हिंदी गिंती लिखनी है इंग्लिश गिंती लिखनी है पहले इंग्लिश के वर्ड्स लिखने है हिंदी गिंती लिखनी है और उसके बाब हिंदी के आने वाले वर्ड्स हैं पर आपको लिखने है ये क्या है बच्चो पंद्रह, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह Yes, पंद्रह के बाद आने वाला नमबर कौन सा है बच्चो सोलह 15 के बाद आने वाला नंबर क्या है बच्चो? सोलह जिसे हम क्या कहते हैं? अंग्रेजि में 16 कहते है Yes क्या कहते हैं बच्चो? सोलह को हम अंग्रेजि में 16 कहते है S IX 그래요 16 Yes सोलह ok उके निक्स सोलह की बाद आने वाला नमबर क्या है सत्रह सोलह की बाद आने वाला नमबर क्या है बच्चों सत्रह सत्रह को हम क्या कहते हैं अंग्रेजी में सवंटीन कहते हैं सत्रह को हम अंग्रेजी में क्या कहते हैं बच्चों सोलह सत्रह को सवंटीन कहा जाता है तो सवंट टी डबल ई येन सवंटीन इस तरह से आपको क्या करना है बच्चों? यहाँ पर हिंदी गिंटी को रीड करते हुए उसी लिखना है और अंग्रेजी में भी आपको लिखना है सत्रह सत्रह के बाद आने वोला नंबर कौन सा है? अठारह इस कौन सा है नंबर बच्चों? अठारह तो आएए अठारह को अंग्रेजी में क्या करते हैं बच्चों? बताएए अठारह को यहाँ पर 18 कहा जाता है इस अठारह को क्या कहा जाता है बच्चों? अठारह को 18 E I G H T E N इस क्या है बच्चों? 18 अठारह 15 15, 16, 17, 18 15, 16, 17, 18 ओके नेक्स्ट अठारह के बाद 18 के बाद 19 18 के बाद क्या आता है बच्चों? 19 18 के बाद 19 तो देखिए यहाँ पर 19 यह निके जिसे हम हिंदी में क्या कहते हैं? 19 कहते हैं Yes, हिंदी में क्या कहते हैं बच्चों? 19 कहते हैं और 19 को इस तरह से लिखा जाता है देखिए हिंदी गिंती आपको किस तरह से लिखनी हैं? 19 19 से लिखे? 19 19 N I N N I N E T E N क्या है बच्चों? 19 S 19 की स्पेलिंग आती हैं आपको? Yes तो इस तरह से आपको क्या करना है? 19 की स्पेलिंग लिखनी है N I N E T E N Okay N I N E T E N 19 19 नहीं के? 19 Okay सबस्पे आपकों बच्चों? 19 19 19 की बाद क्या आता है बच्चों? 20 19 की बाद क्या आता है? 20 और 20 को क्या कहते हैं? बताए 20 को क्या कहा जाता है? 20 Yes 20 को क्या कहा जाता है बच्चों? 20 20 की स्पेलिंग क्या है? T W E N T Y क्या है? 20 20 को 20 कहते हैं और 20 इस तरह से लिखा जाता है आइपर जाता है? तसना अहों आइपस क्या जाता है? वीआ बच्चों? 14 बच्चों 2 4 5 7 6 इस तरह से आपको क्या करना है हिंदी की गिंती को रीड करना है समझ में आगे न बच्चों क्या करना है आपको हिंदी की गिंती को रीड करना है चलिए फिर से एक बार से रीड कीजिए ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंदरह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीज इस तरह आपसे आपको क्या करना है बच्चों? इस हिंदी की गिंती को लिखना है तो यहाँ पर हिंदी की गिंती इस तरह से लिखी जाती है इसे आपको क्या करना है बच्चों? लिखना, प्रैक्टीस करना है तो यहाँ पर 11 से लेकर 20 तक की गिंती को आज हमने सीखा तो आज की इस क्लास पर आधरेत आपका ग्रहकार क्या है बच्चो इस गिंती को 5 टाइम्स लेकर मुझे बेजना है 11 से 20 तक की गिंती को क्या करना है बच्चो 5 टाइम्स लेकर मुझे बेजना है I hope आज का यह क्लास आपकी समझ में आज जुका होगा Next क्लास में हम फिर मिलेंगे Okay, Bye, Take Care